नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं ट्रेंडिंग इंडिया नियूज मैं हूँ अजय पांडे कुरोना से पूरी दुनिया तराहिमाम तराहिमाम कर रही है लेकिन चाइना है कि मानता ही नहीं चाइना अपनी बिस्तारवादी नीतियों की वज़ा से एक बार फिर से पूरी दुनिया में सुर्खियों में बना हुआ है जी हाँ साउच चाइना सी पर सूपर पावर अमेरिका और चाइना की सेनाएं आमने सामने आ चुकी है और आए दिन रोज खबरे आ रही है कि दोनों सेनाएं मिलिटरी ड्रिल कर रही है लेकिन साउच चाइना सी में ऐसा क्या है जिस पर चाइना अपना सब कुछ दाव पर लगाने के लिए बेताब है तो दोस्तों आईए जानते हैं सबसे पहले साउच चाइना सी के बारे में साउच चाइना सी परसांत महसागर के पस्चमी इलाके से लगा हुआ एसिया के दच्छिनपूर में इस्थित इलाका है जो लगभग 35 लाख स्कौाइर किलोमेटर का है जिस पर चाइना, बियतनाम, फिलिपिन्स, मलेशिया, ताइवान और बुर्नवी अपना-पना कबजा बताते रहे हैं चाइना ने इसके लगभग 90 परसत भूभाग पर जबरन अपना कबजा कर रखा है और तो और उसने इंटरनेशनल ट्रिबुनल के फैसले को भी मानने से इंकार कर दिया है और इस इलाके पर छोटे-छोटे दियूब बिना कर अपनी मिलिटरी को अस्थापित किया हुआ है तो दोस्तों आप ये सोच रहे होंगे कि आखिर साउच चाइना सी में ऐसा क्या है जिसकी वज़ा से चाइना इस पर जबरन कबजा करना चाह रहा है तो आईए हम आपको बताते हैं कि इसका आर्थिक और सामरिक महत्त क्या है दोस्तों पूरी दुनिया के जहाज एक देश से दूसरे देश में जाने के लिए इसी रास्ते का इस्तमाल करते हैं एक आंकडे के मुताबिक लगभग 5 लाख करोन अमेरिकी डॉलर का बैपार हर साल इसी रास्ते से होता है और तो और एक आंकडे के मुताबिक 213 अरब बैरल तेल और 900 ट्रिलियन क्यूबिक फिट नेचुरल गैस के भंडार है यही वज़ा है कि चाइना सोचता है यदि इस इलाके पर उसका कपचा हो जाएगा तो आने वाले दिनों में वह दुनिया का सूपर पावर बन सकता है लेकिन इसकी बिश्तारवादी नीद को ठेगा दिखाने के लिए ताइवान सीनातान के इसके सामने खड़ा हुआ है इंटरनेशनल ट्रिब्यून के फैसले के बाद से ही अमेरिका ने चाइना के ऊपर आँखे तरेरनी सुरू कर दी थी लेकिन वह खुल कर कभी सामने नहीं आ रहा था दोस्तों आप जानते हैं कि जब से कुरोना पूरी दुनिया में फैला है और अमेरिका में लगभगदो लाख लोगों की मौत हो गई है उसके बाद से अमेरिकी प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रम्प कई बार इसको चाइनीज वाइरस का नाम दे चुके है अमेरिका साउच चाइना सी के मुद्धे पर अब खुल के सामने आ गया है और उसने अपने दो एरक्राफ्ट रोनाल्ड रिगन और ईगेसेस निमिज को परसांत महसागर में उतार दिया है जो आए दिन मिलिटरी ड्रिल करते हुए नजर आ रहे हैं साउच चाइना सी में अमेरिका के इंटरी से चाइना के होसफाकता हो गए हैं दोस्तों अब देखना ये होगा कि क्या इस नीले समंदर में अमेरिका चाइना के गुरूर को मटिया मेट करेगा या फिर चाइना सूपर पावर अमेरिका को पटकरनी देकर दुनिया का बेताज बास्सा बनेगा दोस्तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताईए और हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए जैहिन जैभारत